Good morning friends. Today we discuss our new topic annealing from the subject of material science. जैसा कि हम लोग पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं कि आयरन कार्बन डायग्राम क्या होता है, फेज डायग्राम क्या होता है, कौन कौन से फेज में कौन सा ऑस्टेनाइट बनता है, सीमेंटाइट बनता है, ठीक। तो आज हम लोग बात करेंगे हीट ट्रीटमेंट का एक सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक का जो हर एग्जाम में आता ही है, ठीक है, चाहे वो गेट हो, आई हो या फिर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, तो annealing बहुत इंपॉर्टेंट है। तो annealing क्या है देखते हैं फ्रेंड्स, क्यों इसका और क्या क्या टाइप्स है। तो annealing is a process of heating metal by which the maximum properties of steel are improved to meet machinability requirements. Annealing क्या है, एक प्रोसेस हो मेटल्स को हीट करने का। इसमें क्या होता है, उसकी जो प्रॉपर्टी होती है वो इम्प्रूव हो जाती है, उसकी मशीनेबिलिटी अच्छी हो जाती है, उसकी डक्टिलिटी बढ़ जाती है, ठीक है, उसकी मैकेनिकल प्रॉपर्टी क्या होती है, इम्प्रूव हो जाती है, ठीक है friends. This process occur slightly above the critical temperature. तो यहाँ याद रखने वाली बात यह है फ्रेंड्स, तो ये प्रोसेस क्या होता है, अबव the critical temperature, ठीक है फ्रेंड्स। जब हम कोई मेटल्स को अबव the critical temperature, उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है उसका अबव जब हम हीट करते हैं, ठीक है, मेटल्स को अबव the यानी कि सात सौ तेईस डिग्री के अबव डिग्री, जैसे कि हम लोग कल पढ़ चुके हैं ए वन टेम्परेचर क्या होता है, upper critical temperature, A two lower critical temperature. तो जब क्रिटिकल टेम्परेचर के अबव से हम क्या करते हैं, सात सौ तेईस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर के अबव हम लोग क्या करते हैं, उसको हीट करते हैं, तो क्या होता है हमारा, और उसके बाद हम क्या करते हैं, allow to cool slow down very slowly. अब उसके बाद धीरे धीरे क्या करते हैं, उसको ठंडा करते हैं with the help of air, ठीक है। तो उसको एयर के द्वारा या फिर कोई भी वाटर के द्वारा, तो उसमें क्या होता है हमारा annealing का प्रोसेस कंप्लीट होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर समझ में आया कि क्या है, मेटल को हीट करने का प्रोसेस है, कितना टेम्परेचर पर हीट करते हैं, above the critical temperature of steel, यानी कि सात सौ तेईस डिग्री सेल्सियस के ऊपर, ठीक है फ्रेंड्स। तो उसके बाद इसका पहला टाइप है full annealing. इसको full annealing कब बोलेंगे, full annealing बोलेंगे in this process the steel is heated heated to thirty to fifty degree Celsius above critical temperature. जितना भी हमारा क्रिटिकल टेम्परेचर, जैसे सात सौ तेईस डिग्री सेल्सियस हमारा क्रिटिकल टेम्परेचर है, ठीक है, इसके अबव यानी कि पचास से सौ डिग्री मान लीजिए कि थर्टी से फिफ्टी, यानी कि इस और प्लस कर देंगे फिफ्टी डिग्री सेल्सियस, तो उस टेम्परेचर पर क्या होगा, steel and maintaining the temperature for a specified time. उसके बाद क्या, कुछ समय के लिए उसमें क्या करेंगे, होल्ड करके रखेंगे, एक घंटे, दो घंटे, पाँच घंटे, आठ घंटे, जितना रिक्वायरमेंट है, ठीक है, उसके हिसाब से कितना उसको प्रॉपर्टी कितना इन्हेंस करना है, कितना रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर को उसको रिफाइन करना है, ठीक है। तो वो उसके कंडीशन के हिसाब से क्या करेंगे, कुछ टाइम तक के लिए होल्ड करेंगे, ठीक। फिर उसको allow to cool slow down इन द फर्नेस. फिर उसको क्या करते हैं, फर्नेस में ही छोड़ देते हैं, फिर बाहर नहीं निकालते उसको फर्नेस में, जैसे कि चूल्हा में आग जलाते हैं, फिर उसको करते हैं काम हो जाता है उसी को छोड़ देते हैं, वो क्या होता है बुझता रहता है, धीरे धीरे ठंडा होता था। उसी तरह हम क्या मेटल्स को उसी में छोड़ देते हैं, या फिर उसको किसी एनी फोर्स्ड यानी कि वहाँ पंखा लगा देते हैं, फोर्स्ड मीन्स ऑफ कूलिंग, और पंखा लगा देते हैं ताकि क्या हमारा मेटल जल्दी जल्दी ठंडा हो जाए, ठीक है। लेकिन स्लोली स्लोली ठंडा ही नहीं कि तुरंत गर्म किए बहुत मेटल को एकदम भट्टी से निकाले लाल लाल और क्या क्या पानी में डुबा दिए, वो क्या होता है हमारा बहुत जल्दी ठंडा हो जाता है वाटर में डालने से। इसीलिए हमको तो एयर में या फिर पंखा के हेल्प से उसको फर्स्ट कूलिंग करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। स्लोली स्लोली उसको क्या करते हैं, ठंडा करते हैं, तो हमारा annealing process होता है। इसका पर्पस क्या है, इसका मेन पर्पस है to increase the toughness of toughness और इंक्रीज सॉफ्टनेस। इसका मेन पर्पस है इसका टफनेस बढ़ाना, ठीक है, जो भी प्रॉपर्टीज होती है उसका टफनेस इंप्रूव करने के लिए, ठीक है। To decrease the hardness and brittleness, उसका जो ब्रिटलनेस होता है, जो हार्डनेस होता है, वह ब्रिटल मटेरियल है, जैसे कास्ट आयरन का जो हमारा बना रहता है वो क्या होता है, टूट जाती है बिना बेंड हुए, बेंड नहीं होता है। तो उसके ब्रिटलनेस और हार्डनेस को डिक्रीज करने के लिए हम क्या करते हैं, annealing करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो अल्फा फेराइट को हम हीट करते हैं, अल्फा ऑस्टेनाइट में चेंज करते हैं, तो वो हमारा डिपेंड करता है कि कितना टेम्परेचर पर उसको अपर क्रिटिकल टेम्परेचर में उसको हीट करते हैं, पच्चीस thirty to fifty degree Celsius above the critical temperature of steel, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हमारा annealing process है। अब बात करते हैं इसका कि यूज़ कहाँ करते हैं। इसका यूज़ बेसिकली करते हैं हॉट वर्क सीट, जैसे सीट बनाते हैं हम लोग, चादरें बनाते हैं, उसमें जो फोर्जिंग का जो भी इक्विपमेंट्स बनाते हैं, हथौड़ी वगैरह बनाते हैं, उसमें यूज़ करते हैं। कास्टिंग जो अब जब हम करते हैं, ठीक है, मीडियम और हाई कार्बन स्टील का जब कास्टिंग करते हैं तो हम यूज़ करते हैं annealing का, ठीक है फ्रेंड्स। और उसका अदर प्रोसेस भी है एक्सेट्रा। तो यहाँ पे मेन याद रखने का, जब हम स्लो कूलिंग करते हैं तो उसका जो मेटल्स का ग्रेन स्ट्रक्चर होता है वो क्या होता है, कोर्स ग्रेन बनता है। लेकिन जब फास्ट कूलिंग करते हैं by the water by the oil, आगे पढ़ाऊँगा मैं डिस्कस कर लूँगा, तो वो उसमें फाइन ग्रेन स्ट्रक्चर बनता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये पहला है annealing, ठीक है फ्रेंड्स। तो annealing का आगे मैं टाइप बताना पहले आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ कि annealing कैसे होता है। ये हमारा annealing का फर्नेस है, ये हमारा annealing का फर्नेस है, ठीक है। यहाँ से हम क्या करते हैं, अपने जितने भी हमारा माइल्ड स्टील, जो भी स्टील का हमारा वर्क पीस होता है, low carbon steel, high carbon steel का, इसको हम क्या करते हैं पहले हीट करते हैं रेड हॉट हार्डनेस से। फिर इस फर्नेस हम क्या करते हैं, फिर इसको क्रेन के हेल्प से हम क्या करते हैं, इसको निकालते हैं, फर्नेस से निकालते हैं और बाहर क्या करते हैं, दूसरे फर्नेस में ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। इसको फर्नेस में ही छोड़ सकते हैं या फिर अदर हवा में छोड़ देते हैं धीरे धीरे ठंडा होने के लिए, स्लो कूलिंग के लिए, नहीं कि जल्दी। यहाँ पे हम फ़ैन भी लगा सकते हैं, यहाँ पे एक फ़ैन भी लगा सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो यहाँ अगर फ़ैन लगा देंगे तो क्या होगा, इसका जो एयर का कॉन्टैक्ट होगा जल्दी जल्दी थोड़ा और तेज़ ठंडा होगा, लेकिन क्या होगा धीरे धीरे होगा एज कंपेयर टू वाटर, ठीक। तो ये तो आपका होता है annealing process.
ठीक है फ्रेंड्स, ये full annealing हो गया। Thank you friends, next topic को डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।